अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं अल्लाह के फजल करम से आप सब लोग खैर से ही हो गए। आज फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर है। हम यहाँ पे पॉपलेट Fish curry बनाएंगे। हम इसे बिल्कुल simple तरीके से बनाएंगे। खाने में बहुत ही डिलीशियस बनती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमने चावलों को भी कुकर में बनाए, दस मिनट में खाना बनके हमारा रेडी हो जाएगा। अगर आप simple और easy रेसिपी चाहते हो तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। अब हम रेसिपी की तरफ चलते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक बड़ा पॉम्फ्रेट ले लिए हैं। इसे हमने कट करके इसे अच्छे से वॉश करके रख दिए हैं। One fourth cup cooking oil, three tablespoon red chilli powder, half teaspoon नमक टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा हरी धनिया, तीन मीडियम साइज टमाटर को हमने छिलके निकाल के रख दिए हैं, पाँच से छः कलियाँ लहसुन के, एक करी पत्ता, दो स्प्रिंग अनियन। सबसे पहले हम चावलों को वॉश कर लेंगे। हमने यहाँ पे दो कप राइस ले लिए हैं। अब पानी डाल के इसे अच्छे से दो से तीन टाइम वॉश कर लेंगे। अब हम इसमें दो इंच के करीब इसमें पानी रख लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो चावल नरम हो जाएगा। अब हम इस पर गैस पे रख लिए हैं। हाई फ्लेम पे इसे तीन से चार सीटी ले लेंगे। अब हमने यहाँ पे टमाटर को ग्रेटर से ग्रेट करके रख दिए हैं, स्प्रिंग अनियन को कट करके रख दिए, करी पत्ता, लहसुन को भी हमने क्रश कर लिए और नमक। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से चूर के मिक्स कर लेंगे। हमें इतना चूरना है कि टमाटर अच्छे से मेल्ट हो जाए। जितना हम हाथों से चूरेंगे इसका सालन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसके लिए हम हाथों से ही चूर के बनाएंगे। अब इसे ग्राइंड करके बना सकते हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा जो हाथों से आता है। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे जो हमने रेडी करके रख दिए थे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला भी अच्छे से मिक्स हो गया है, पूरा हमने अच्छे से मसाला मिक्स किया। अब हम इसमें ऑयल डाल देंगे जो हमने वन फोर्थ कप निकाल के रख दिए थे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले में तेल अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी अच्छे से मिक्स हो गया है। हम इसमें दो गिलास के करीब पानी डाल देंगे। आप जितना पतला गाढ़ा खाते हैं आप उतना डाल सकते हो। हम इसे थोड़ा पतला कर देंगे क्योंकि हमको पतला सालन अच्छा लगता है, इसके लिए हम पतला रख देंगे इसे। अब देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी इतनी हमने पतली रख दी है। अब हम इसमें हरी धनिया डाल देंगे जो कट करके रख दिए थे। अब इसमें ड्राई मैंगो का एक पीस डाल देंगे। अब हम इसे करी को गैस पे रख लेंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे और इसे कवर करके रख देंगे ताकि इसमें अच्छे से बॉयल आ जाए। अब हम इसमें स्पून चला लेंगे और इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए करी को अच्छे से पकने के लिए रख देंगे ताकि इसका सारा कच्चापन चला जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं अच्छे से पक गई है करी। अब हम इसमें फ़िश डाल देंगे जो हमने वॉश करके रख दिए। एक एक करके हम सारे पीसेस इसमें डाल देंगे। आपको अगर करी ज़्यादा बनाना है तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा लीजिएगा। फ़िश को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आने तक इसे हाई फ्लेम पे पका लेंगे।
अब इसमें अच्छे से बॉईल आ गया है, आप देख सकते हैं। हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हमारी करी बिल्कुल रेडी है। हमने बीच में इसे एक बार इसे चला लिए थे। Fish curry अब बिल्कुल रेडी है। अब देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। हमने इसे इस तरीके से थोड़ा पतला ही रखे। आपको अगर गाढ़ा पसंद है तो आप थोड़ा और ज़्यादा पका लीजिएगा। हमें इस तरीके से ही अच्छा लगता है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे।
पाँच मिनट के लिए इसे कवर करके रख देंगे। जब तक हम चावल देख लेंगे, चावल भी हमारा बन के रेडी हो गया है। हमने इसे चार से पाँच सीटी ले लिए थे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से खिला खिला चावल बन गया। हमने इसे सर्विंग डिश में निकाल लिए। इसके साथ हमने प्याज रख लिए और अचार भी। अब हम Fish curry को निकाल लेंगे सर्विंग डिश में।
आपने देखा होगा ये कितने जल्दी बन के रेडी हो गई है। लग रहे ना टेम्पटिंग है, जितनी दिखने में टेम्पटिंग है उतनी खाने में भी बहुत ही डिलीशियस बनी थी। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।